नमस्कार किसान भाइयों, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं गोविंद पटेल और आप देख रहे हैं खेती की पाठशाला। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि फ़ोटो में आप देख रहे हैं, ये है एक मिर्च का पौधा। इसको ना कल यार मेरे एक मित्र ने भेजा कि भाई बताओ कि इसमें क्या प्रॉब्लम है, इससे कैसे निजात पा सकूँ। बड़ा ही चिंतित था, तो हम लोग उसके बारे में देखे, बहुत से हम लोगों ने सर्च करी तो हमको पता चला कि जो ये फफूंद है ये फैलता है इथेलिया सेल्फसी नामक एक फफूंद होती है, जिसके वजह से मिर्च के जो तने होते हैं, एकदम उसके तने मतलब जड़ी से थोड़ा ऊपर, उसको पूरी तरह से गला देता है, सड़ा देता है, कहने का मतलब। और वो धीरे धीरे पूरे ना वो एक्चुअल में जो फफूंद होती है वो ना मिट्टी में ही, मिट्टी से ही पैदा होता है और वो मिट्टी के आसपास रहता है। धीरे धीरे उसमें आप देखोगे फंगस वगैरह, वो जो अब वो ज़मीन के नीचे या फिर वो साइड में आप देखोगे तो फंगस वगैरह है, बहुत ज़्यादा उसमें पैदे हो जाते हैं। तथा जो पौधे के तना के जो उसके जो जालम वाला पार्ट होता है, जो पानी वगैरह जो पौधे को चढ़ाता है, उसको पूरी तरह से वो बर्बाद कर देता है, उसको पूरी तरह से सड़ा देता है। और फिर उसमें टहनियाँ भी उसमें दिखती रहती हैं, छिलका पूरा छिल जाता है। पौधे तो खड़े रहते हैं लेकिन धीरे धीरे उसकी पत्ती मुरझाना शुरू हो जाता है। आप उसको देखोगे तो पता नहीं चलेगा जब तक आप उसको खींच के देखोगे नहीं तो। तो जो ये फफूंद है बहुत ही भयानक टाइप से होता है। और इसके लिए अगर मैं जो सही अनुकूल वातावरण की बात करूं तो जो ठंड के मौसम होती है, हल्की ठंड, इसके लिए बेहतरीन मौसम का अनुकूल होता है। और तथा जो मिट्टी में हमेशा जब नमी रहती है, और सबसे न ज़्यादा देखा गया है कि जहाँ की पीएच मान कम होती है, कहने का मतलब जहाँ की मिट्टी हल्की सी अम्लीय होती है, वहाँ पर इसकी इसकी प्रॉब्लम सबसे न ज़्यादा देखा गया है। तो मिट्टी का जांच आप भी करा लीजिए, जब भी आप मिर्च वगैरह लगाने का सोच रहे हैं तो आप भी मिट्टी का जांच करा लीजिए। और अगर आपके भी मिट्टी के पीएच मान कम है तो उसको बढ़ाने की कोशिश करिए। और रही बात अगर जो बीज बीज का जो, जो लोग ट्रीटमेंट किए हुए हैं, बीज का भी ट्रीटमेंट अगर हम लोग कर लेते हैं तो इससे थोड़ी बहुत निजात पा सकते हैं। और बीज और भूमि दोनों का अगर हम ट्रीटमेंट करते हैं, शोधन करते हैं, तो भाई हंड्रेड परसेंट इससे निजात पाया जा सकता है। तो फाइनली जो मेरे मित्र का मिर्च का भाई पौधा में तो अभी फ़िलहाल लग गया है, तो उसमें हम लोग ने कुछ सुझाव ढूंढे हैं, जो वो अभी ट्रीटमेंट अपना तो फिलहाल चालू कर दिया है। जहाँ की मिट्टी के पीएच मान ज़्यादा है, कहने का मतलब जहाँ क्षारीय है, तो वहाँ इसका बहुत कम ही प्रकोप दिख रहा है, बोले तो ना के ही बराबर इसका प्रकोप दिख रहा है। आपके भी क्षेत्र में ऐसी अगर बीमारी हो जाती है तो आप वहाँ पे चूना का छिड़काव करा दीजिए। जिस भी आप खेत में मिर्च वगैरह लंग मिर्च की फसल लेनी चाहते हैं, उसमें आप चूना का भी थोड़ा सा छिड़काव करवा दीजिए ताकि उसका पीएच मान बढ़ जाए। और इसकी रोकथाम के लिए ऐसी करिए कि जो आप पौधे को घना ना लगाएं, जहाँ पर भी पौधे घने लग जाते हैं, बीज की मात्रा को जहाँ हम लोग घना कर देते हैं, वहाँ पे इसकी थोड़ी समस्या आ रही है। दो तीन तो ऐसी बात है जिसको आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। सबसे पहले तो आप उसमें चूना का थोड़ा छिड़काव करा दीजिए, पीएच मान को बढ़ा दीजिए मिट्टी की। अगर यह पहले से बढ़ी हुई तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, चूना आपको डालने की ज़रूरत नहीं है। तो आप पहले मिट्टी का चेक करा लीजिए और कोशिश करिए जो जल की, जो जल निकासी की व्यवस्था अच्छी तरह से हो।
उसमें पानी ना रहे तथा मिट्टी गीला ना रहे, हवादार हो थोड़ा, उसको मतलब धूप वगैरह पड़ती रहे, ज़्यादा घना भी लगाना अच्छा नहीं हो रहा है इसके लिए। और अगर हम इसकी रोकथाम की अगर बात करें तो जैसे कि मैं अगर जैविक उपाय की बात करूँ रोकथाम के लिए, तो जैविक में एक दो ठो टाइप से आपने सुना होगा, ट्राइकोडर्मा विरिडी और एक ट्राइकोडर्मा हार्जियम। जो ट्राइकोडर्मा विरिडी अच्छा होता है, हार्जियम भी अच्छा होता है। ये जो दो ठोना टाइप से हैं, मित्र फफूंद नासी हैं, वो उसको आप बीज में शोधन के समय बीच में बीज को उससे शोधन करिए। और दूसरा है कि आप उसको मिट्टी में भी मिला सकते हैं, तो उसको ना मल्टीप्लाई करके मिट्टी में मिलाना रहता है। कहने का मतलब आप गोबर ले लीजिए और गोबर में उसको डाल के उसका कर लीजिए मल्टीप्लाई, थोड़ा सा गीला रखिएगा गोबर को और बोरी में ढके रहेगा, तो लगभग 20 से 25 दिन में पूरी तरह से मल्टीप्लाई हो जाएगा ये। और जो आपके खाद रहेगा, गोबर की खाद, उसमें भी हल्के से काई टाइप से आना शुरू हो जाएगा। तो आप समझिए कि आपका जो ट्राइकोडर्मा विरिडी है या फिर जो ट्राइकोडर्मा हार्जियम है, वो दोनों उसमें मल्टीप्लाई हो रहा है। दोनों में से कोई एक का कर सकते हैं इस्तेमाल, या फिर आप दोनों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसको आप मिट्टी में मल्टीप्लाई होने के बाद उसको आप शाम को खेत में मिला दीजिए और उसको अर्ली मॉर्निंग सुबह सुबह उसको जुताई कर दीजिए और हल्का से नमी खेत में रहने दीजिए। और दूसरी बात आती है पौधे के लिए, तो पौधे को भी आप उसमें ना डुबो दीजिए, रोपाई के समय भी उसमें डुबो सकते हैं पौधे को। और अगर बीमारी लग गई है तो आप उसको जो ट्राइकोडर्मा विरिडी को या फिर हर्जियम को, उसको आप ना पानी में मल्टीप्लाई करें। पानी में मल्टीप्लाई करने का मतलब ये है कि जितना पानी का आप उपयोग करने वाले छिड़कने के लिए, तो उसमें जो ट्राइकोडर्मा का जो पाउडर आता है उसको मिला दीजिए, उसमें थोड़ी मात्रा में गुड़ को मिला दीजिए और उसको ना मल्टीप्लाई कर दीजिए। सात आठ दिन तक उसको मल्टीप्लाई के लिए छोड़ दीजिए। उसको तो कम से कम लगता है पंद्रह दिन, लेकिन जल्दीबाजी है तो सात आठ दिन तक उसको आप मल्टीप्लाई कर लीजिए। उसका आप स्प्रे कर दीजिए खेत में, नहीं तो आप सूखे पाउडर को भी स्प्रे कर सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि उसको मल्टीप्लाई कर दीजिए। और अगर लग गया तो उसके बाद वो जो ड्रिप वगैरह में चला दीजिए, नहीं तो फिर उसको ड्रिच कर दीजिए। कहने का मतलब जो जहाँ पर उसकी जड़ है वहाँ पर आप उसको छिड़कवा दीजिए। और बात करें अब रासायनिक में, रासायनिक में भाई बीज उपचार आपको करना रहता है बाविस्टीन वगैरह से, बाविस्टीन से उसका बीज उपचार कर लीजिए। और लगने के बाद ऐसी कोई खास इलाज नहीं है, फिर भी जो रेडोमेल वगैरह आता है आती है उसको भी आप उपयोग कर सकते हैं, उसको भी आप ड्रेच ही करिए, छिड़कोगे तो कोई मतलब नहीं रहता, तो उसको भी आप बूंद बूंद मतलब बूंद बूंद या फिर जो ड्रिप वगैरह में भी लगा के दे सकते हैं। नहीं तो फिर उसके जो जड़ी होती है वहाँ पर आप उसको किसी ग्लास मग्गे वगैरह किसी माध्यम से उसको आप ड्रेच करिए। तो जो मेरे मित्र हैं वो तो भाई दोनों तरीका अपना रहे हैं, उसको ड्रेज भी कर रहे हैं और ट्राइकोडर्मा वीडी को अभी वो हालांकि अभी चला रहे हैं ड्रिप में, तो अब देखते हैं क्या रिजल्ट आती है। तो ये एक बड़ा ही भयानक बीमारी होती है, तो मैं सोचा इसको आपको भी शेयर कर दूं।
और एक हमारा फेसबुक पेज है खेती की पाठशाला नाम की, उसका लिंक मैं आपको दे दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, आप भी उसमें जुड़िए और जो भी आपकी प्रॉब्लम होती है फसल में, जो भी प्रॉब्लम आती है उसका आप फ़ोटो खींचिए और वो ग्रुप में उसको आप डाल दीजिए। तो जैसे ही आप वो ग्रुप में डालेंगे तो उससे संबंधित हल आपको वहीं भी मिल जाएगा और प्लस उसका हम लोग वीडियो भी बना के आप लोगों तक उसको पहुंचा देंगे। आप भी भाई मिर्च वगैरह लगाते हैं तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा इसका, उसका पीएच मान हो सके तो मिट्टी का प्रशिक्षण करा लीजिए कि भाई पीएच मान का क्या हाल है, कैसा चल रहा है, पीएच मान वगैरह कितना है। और अगर भाई पीएच मान कम है तो आप चूने की व्यवस्था करिए, चूने वगैरह उसमें आप डालते रहिए। आज के लिए तो बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो आप कर दीजिएगा लाइक, अगर आप नए हैं यार तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। तो वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।